नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल TheEngineersTrade में। मैं हूं आपका दोस्त मनीतोष माथुर। दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे आरबीएल बैंक के बारे में। बेसिकली आपको पता ही होगा कि शेयर के अंदर जो गिरावट देखने को मिली है, मतलब गजब की गिरावट है ये। मतलब देखा जाए तो ऊपर के लेवल से इतना ज़्यादा करेक्ट हो चुका है शेयर कि मतलब लोगों को विश्वास नहीं हुआ, क्योंकि ये ऐसा वैसा शेयर नहीं है, एक अच्छा क्वालिटी का शेयर हुआ करता है ये। हुआ करता था, हुआ करता है भी, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलेंगे कि नहीं आरबीएल का टाइम चला गया है, चला नहीं गया है, बहुत सारी चीज़ अभी बचे हुए हैं, क्या है नहीं है, सब कुछ मैं इस वीडियो के अंदर बताऊँगा, क्या टारगेट निकल के आएंगे, क्यों इस समय ही बाई करना चाहिए शेयर को, सारा कुछ मैं बताऊँगा। क्योंकि देख लीजिए आप अगर देखिएगा ये सारी चीज़ें देखेंगे, बहुत सारे लोग आएंगे जो बोलेंगे आपको कि अगला येस बैंक बनने वाला है। अरे सर, येस बैंक बनने का रीज़न अलग था, येस बैंक अलग ही कैटेगरी में है, आरबीएल बैंक अलग कैटेगरी में है, सबको मिक्स मत कीजिए, सारे बैंक्स एक जैसे नहीं होते। अगर आप एसबीआई अगर दस दिन गिर जाए लगातार, एसबीआई फिर से अगर तीन सौ रुपये पर आ जाए तो आप क्या बोलिएगा कि अगला ये, ये येस बैंक बन जाएगा एसबीआई? इम्पॉसिबल है ना। कुछ न्यूज़ की वजह से गिर रहा है, न्यूज़ क्या है वो सभी को पता है, मैं उसको फिर से रिपीट नहीं करूँगा। तो बेसिकली देखिए अब क्या होने वाला है, मैं उसके पीछे आपको बताता हूँ क्या होने वाला है। लेकिन उससे पहले एक मैं आपको कुछ पॉजिटिव चीज़ दिखाना चाहूँगा, फिर आप, आप ही जज कीजिएगा, मैं भी जज करूँगा, दोनों मिलकर जज करेंगे कि शेयर किस वैल्यू तक पहुँचेगा और क्या रीज़न है इस समय बाई करने का। देखिए अभी शेयर प्राइस इक्यासी के आसपास चल रहा है, ठीक है। अभी अगर देखा जाए ऑल टाइम हाई लो देखा जाए जैसे शेयर का, तो सात सौ बीस रुपये के आसपास का ऑल टाइम हाई है, जो कभी चार्ट आपने देखा होगा। आज उन्यासी का ऑल टाइम लो है, जो कि कल ही शायद शेयर ने बनाया था फ्राइडे को ही। बुक वैल्यू देखा जाए तो दो सौ नौ रुपये के आसपास है। ये सारी डाटा बेसिकली मैं आपको याद दिला दूँ, ये सारे डाटा मैंने आज खुद से कैलकुलेट करके निकाले हैं। तो बेसिकली ये जो डाटा मैं आपको दिखाऊंगा वो सारे के सारे एक्यूरेट डाटा है, वो भी लेटेस्ट डाटा है, जो आपको किसी के वेबसाइट पर नहीं दिखेगा। अभी बुक वैल्यू दो सौ नौ का है, पीबी देखा जाए तो zero point four zero four zero का है, फेस वैल्यू देखा जाए तो दस का है, और पी देखा जाए तो माइनस में एक सौ एक का है, क्योंकि ऑब्वियस है कि कंपनी ने इस क्वार्टर में थोड़ा सा वो ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी का जो प्रॉफिट था वो लॉस में था, इस वजह से पी लॉस में है, ईपीएस भी लॉस में है, क्योंकि नेट रेवेन्यू अगर देखा जाए कंपनी का पिछले साल का, जो कि दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस का है, मार्च दो हज़ार बाईस तक की बात कर रहा हूँ मैं, तो कंपनी का नेट रेवेन्यू आठ हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ का था और कंपनी का नेट प्रॉफिट जो बन के आया था पचहत्तर करोड़ का लॉस में बन के आया था। इस वजह से कंपनी का पीई और ईपीएस जो है वो लॉस में है। लेकिन देखिए ये सारी डाटा देखने के बाद आपको क्या लगता है कि शेयर क्या महंगा है? नहीं महंगा है, किसी भी एंगल से महंगा नहीं है। क्योंकि अगर देखिए येस बैंक का केस अलग था, लोग बोलेंगे येस बैंक येस बैंक, पहले उसको मैं क्लियर कर देता हूँ। येस बैंक का केस अलग था। येस बैंक का जो क्वार्टरली रिजल्ट आता था वो रिजल्ट उसके हर क्वार्टर में कंपनी मतलब दस हज़ार बारह हज़ार करोड़ ऐसे उनका लॉस रहता था, क्योंकि ऑब्वियस था कि कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा वो फ्रॉड केस हो गया था, बहुत सारे बैड लोन थे, इस वजह से दस हज़ार बारह हज़ार करोड़ ऐसे उनका लॉस रहता था हर क्वार्टर का। लेकिन इस कंपनी का क्या है, अगर आप quarter four latest quarter four March twenty twenty two की बात कर रहा हूँ, उसका अगर आप डाटा निकाल के देखिए तो कंपनी का जो रिवेन्यू था वो पिछले साल से भी बेहतर था, पिछले क्वार्टर से भी बेहतर था। अब कंपनी का जो प्रॉफिट था वो पिछले साल से भी बेहतर था, पिछले क्वार्टर से भी बेहतर, बेहतर था, जो कि अप्रोक्सीमेटली एक सौ साठ करोड़ के आसपास था, पॉजिटिव में, याद रखिए पॉजिटिव में। तो ओवरऑल जो देखें तो कंपनी का जो बिजनेस करने का तरीका है सब कुछ सही है, कंपनी के बिजनेस में कुछ भी दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा सा कंपनी का एन एनपीए भी इस क्वार्टर में कंपनी का एनपीए भी सुधरा था। इसी की वजह थी कि अगर आपको याद होगा तो इस क्वार्टर में कंपनी के रिजल्ट आने के बाद दस या बारह परसेंट के आसपास का जंप देखने को मिला था शेयर के अंदर।
तो क्वेश्चन ये उठता है कि क्या करना चाहिए, ये सारी चीज़ें देखने के बाद क्या करना चाहिए। देखिए मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाता हूँ, उसके बाद आपको कंक्लूड करता हूँ क्या होना चाहिए। एफआईआई के पास 28% है, डीआई के पास 22% है, हमारे आपके पास मतलब एचएनआई और हमारे आपके पास 50% के आसपास शेयर बचा हुआ है। तो देखिए चीज़ ऐसी है कि आपको पता है कि एफआईआई के पास 28% है, एफआईआई जम के बेच रही है, किसी भी शेयर को वो छोड़ नहीं रही है, जम के बेच रही है। तो जम के बेचने का मतलब क्या होता है, जब वो बेचने के लिए आतुर हो जाते हैं तो वो तो अपने पोर्टफोलियो का सारे शेयर निकालेंगे, और जब देखेंगे कि हाँ इस शेयर में गिरावट हो रही है तो वो और बेच के निकल जाएंगे। यही रह यही होता है ना बेसिकली। सबसे पहले क्या होता है, जब गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर की ओर भागता है, सुने आप, तो वही है। एफआईआई जब बेच के निकल रहा है तो कोई भी अगर शेयर गिरता है तो सबसे पहले एफआईआई उसमें घुसता है, अपना माल बेच के निकलता है, क्योंकि इतना बड़ा जो वॉल्यूम ट्रेड हो रहा है वो पब्लिक नहीं बेच रहा है, पब्लिक वेट करती है, मुझे पता है रिटेल इन्वेस्टर हमेशा वेट करते हैं, वो बेचते नहीं है शेयर, वो वेट करते हैं, नीचे एवरेज करते हैं। लेकिन बेचते कौन है, ये एफआईआई बेचते हैं, क्योंकि डीआई तो खरीद रहा है, ऑब्वियस है, क्योंकि मार्केट में अगर देखिएगा डेली का डेली का अगर आंकड़ा देखिएगा आप तो डीआई खरीद रहा है, एफआईआई बेच रहा है। तो एक रीज़न ये है एफआईआई के बेचने का। और सबसे मेन रीज़न देखिए, पॉजिटिव चीज़ तो मैंने आपको बता दी कि सारे कितने अच्छे डाटा इसके निकल के आ रहे हैं, लेटेस्ट डाटा, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि बाई करना चाहिए। और दूसरी चीज़ ये है कि कंपनी के जो नए एमडी या सीईओ जो बने हैं वो बेसिकली उन्होंने कुछ समय पहले ही जब बनने के बाद ही उन्होंने बोल दिया है कि कुछ खराबी नहीं है, उनको थोड़ा टाइम लगेगा, टाइम जैसी लगेगा आरबीएल बैंक फिर से अपने पुराने बेस पे खड़ा हो जाएगा। उन्होंने ये नहीं बोला है कि वो ख़राब हो जाएगा। और ऑब्वियसली जो नए एमडी आए हैं वो इस सारी चीज़ में एक्सपर्टाइज है, आरबीआई ने जरूर जानबूझ के उनको नियुक्त किया हुआ है, क्योंकि बेसिकली वो इन सारी चीज़ों में एक्सपर्ट है, इसलिए उन्होंने इस इन नए एमडी को नियुक्त किया है। तो ये सारी रीज़न है जिसकी वजह से मुझे लगता है कि शेयर के अंदर तेज़ी आनी चाहिए। गिरावट है, गिरावट का रीज़न बस छोटा सा माइनर रीज़न है, बैड लोन है। कंपनी का रीज़न ये नहीं है कि शेयर ने घटिया परफॉर्मेंस दिखाना शुरू कर दिया, कंपनी का प्रॉफिट करोड़ों में लॉस में जाने लगा, ऐसा कुछ नहीं। अभी भी कंपनी 160 करोड़ का प्रॉफिट दिखा रही है, याद रखिए। तो ये सारी चीज़ें एक चीज़ इशारा करती है कि buy on opportunity, bear market है, शेयर गिर रहा है, उसका अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाइए, नीचे के लेवल पर बाय कीजिए। इससे बेहतरीन चीज़ मुझे नहीं लगता है कि हो सकता है किसी और के लिए। बस यही सब बताना था, बाकी आप देख लीजिए, आप खुद समझदार हैं। साथ में बताना चाहूँगा अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, साथ में साथ सब्सक्राइब कर दे और हो सके तो शेयर भी कर दे, क्योंकि बहुत सारे लोग इससे में फंस चुके हैं। तो हो सके तो अपने ग्रुप में शेयर भी कर दे, अपने दोस्तों के पास शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुँचे। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही।